अज हम आपको बताएंगे मिल्क पोडर से बहुत ही बढ़ी आ रेस्पी तो आज हम आपको मिल्क पोडर से मिठाई कर दिखाएंगे जो बहुत ही स्वादिश और बहुत ही अच्छे बनकर तेयार होते हैं थो देखे फ्रेंट्स उसके लिए मैंने एक कढ़ई अपनी गेस पर रख लिए हैं और अब मै अपनी गेस को ओन्ते हैं और इसमें डालूंगे एक ग्लास दूद Perfect और आपको इसमें डालना है 3-4 चमज़ देशी घी, तो देखी मैं इसमें 4 मेडियम चमज़ घीके डाल देती हूं, तो देखी फ्रेंट्स मैंने अपनी कड़ाई में दूठ डाल दिया है और इसमें 3-4 चमज़ घीके डाल दिया है और अब हम लेंगे 1 कटओरी मिल्क आउड तो देखिए मैंने एक कटोरी मिल्क पॉडर लिया है जो कि मैं इसमें एड़ कर लूँगी और अब मैं इसे अपने धूर के अंदर अच्छे से मिला दूँगी तो देखिए फ्रेंड्स मैं इसे इसी तरह हिलाती रहूँगी ताकि ये निचे की तरफ लगे नहीं तो देखिए मैंने इसमें थोड़ी सी एलाईजी डाल दी है तो अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा फूड क्लर आप चाहोती सी पानी मिला की भी डाल सकते हूँ ले काफी अच्छा कलर कर देता है यह आपको किसी भी नॉर्मली दुकान से मिल जाएगा आप अब परचुन की दुकान से इसे भी ले करा सकते हो तो अब मैं इसे इसी तरह हिलाती रहूंगी लड़ू तो आपने बहुत खाई होंगे लेकिन यह लड़ू अगर एक पार आप खाएंगे तो आपकी फैमिली के हर मेंबर को बहुत पसंद आएंगे तो देखिए आप देख सकते हो इसकी कंडिशन थोड़ी सी गाड़ी हो चुकी है अब इसे मैं इसी तरह हिलाती रहूंगी ताकि यह थोड़ा सा गाड़ा और हो जाए बस प्रैस आपको एक बात का खा कर तयार होंगी तो फ्रेंट्स आपको इसे 10-15 मिन तक इसी तरह हिलाती रहना है यह बहुत ही जल्दी बनने वाले मिठाई है क्योंकि आप अगर दूद भून कर मिठाई बनाएंगे तो उसमें आपको दो से तीन घंटे अराम से लग जाते हैं बाकी दूद की पुएंटे कि डूद की मिठाई बनाने में काफी टाइम लगता है इसलिए मैं आपको फटा-फट मिल्क पोड़에서 बनाएंगों इसलिए मैं आपको यह बखो यह जल्दी बनकर तयार हो जाते हैं तो आपको इस यह तरह मिलाती रहना है जब तक है आपका डों ही हो जाताए है मिठा के कंडिशन में नहीं आ जाता हम तो फ्रेंट्स में से इसी तरे हिलाती रहूंगी 10-15 मिंट में आपका ये डोर तयार हो जाएगा तो फ्रेंट्स में से इसी तरे हिलाती रहूंगी यह हमारा जो मिल्क और वो अच्छे से पक दी जाएगा और यह है बिल्कुल मिठाई जैसे कंडिशन में आ जाएगा धिरे धिरे लेकिन आपको इसे हिलाने से बिल्कुल नहीं रुखना है अगर आप इसे हिलाना बंद कर देंगे तो नीचे की तरफ लग जाता है अगर आपको अछे मिठाई खानए तो थोड़ इसे तो मेहनत करने ही होगी क्योंकि मेहनत करने की बार हमें बहुत अच्छा लगता है खाना इस मिठाई में आप जितनी भी मैनत करेंगे कुछने ही आपकी मिठाई बहुत ही स्वादिश्ट और अच्छी बन कर तैयार होगी तो जैसे कि आप देख रहे हैं मैं इसे इसी तरह हिलाती जा रही हूँ आपको इसे इसी तरह हिलाते ही रहना है तो फ्रेंट्स अब आप देख सकते हैं यह बिल्कुल मिठाई की कंडिशन में तयार हो चुका है अब मैं इसे बंद कर दोंगी तो देखे फ्रेंट्स अभी थोड़ा डोहब को थोड़ा ऐसा लग रहा होगा कि काफी पतला है लेकिन यह बिल्कुल मिठाई की कंडिशन में तयार हो चुका है अब ही हम इसे फैला कर थोड़े देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे ताकि यह ठंडा होने के बाद हमारी मिठाई बहुत ही अच्छी कर जाएं तो देखिए मैंने इसे अच्छी से फैला लिया है अपनी चमच की साहता से और मैंने इसके उपर घीट आल लिया था इसलिए ही है चमच पर बिल्कुल ही लगा है आप देख सकते हो हमारी चमच पर बिल्कुल साफ है तो आप इस पर एक बार की जरूर लगाएं थोड़ा सा तो देखिए मैंने इसे फैला लिया है अच्छी से तो देखिए फ्रेंट्स मैं इस पर लगाऊंगे अब थोड़ा सा सिल्वर फोईल ताकि ये दिखने में भी अच्छी लगे और खाने में भी इसका स्वाद और बढ़ जाए ये उप्शनल है अगर आपके पास हो तो आप इसे ट्राइ किजिएगा वरना रहने दीजिए आप इसे ड्राइ फूट से भी सजा सकते हैं तो देखे फ्रेंट्स आप देख सकते हैं कि मैंने इस पर सिल्वर फोईल लगा लिया है और अब हम इसे ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए रख देंगे आप चाहो तो इस पर ड्राइ फूट भी लगा सकते हो यह ओपिशनल है जो भी आपके पास घर पर ड्राइ फूट एवलेबल हो वहीं आप इसे गानेस के लिए इसके उपर लगा सकते हो तो अब मैं इसे दस से पंद्रा मिंट के लिए ठंडा होने के लिए रख देती हूं तो देखें मैंने इसे दस से पंद्रा मिंट के लिए ठंडा होने के लिए रख दिया था अब पंद्रा मिंट हो चुके हैं और हमारी मिठाई काफी ठंडी हो चुकी हैं तो अब हम इसे क करेंगे कर पास थी चाइब कर सकते हैं मैं आज Arsen से ले रखा मैंने isol आपक आपक के पास हो तो रहे था ने खरा कमणे जोह प्रटा मैं इसा से बहुंड तो कर खाएंगे क्योंकि उन्हें स्टार बहुत पसंद रहते हैं इसे कट कर लिया है आप देखिए अब मैं अपनी मिठाई को नीची की तरफ निकाल लूँगी तो देखिए आप देख सकते हैं इसका कितनी अच्छी सेप आई हुई है तो इसी परकार मैं आपनी सभी मिठा के अच्छी तरह देखे सकते हैं अब हम इसके उपर एक बादाम लगा देते हैं तो देखिए फ्रेंज टो कितनी अच्छी तरह अपने बादाम देख सकते हो किए कर दो कम देख आप दिखने में चाह रोगी लीजिए तो friends इसे एक बार आप ट्राइज रूर कीजिएगा और बताईएक कि आपको हमारे यह मिठाई कैसे लगी आपको वारी वीडियो कैसी लगी यह ज्यूरूर बता येगा हमें comment box में लिक के रहूव तो friends अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक किजिए पने दोस्तों में शेर किजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले साथ में नोटिफिकेशन बैल जरू दबाए ताकि आपको हमारी नई वीडियो का लिंक मिलता रही है तो friends अगली एक ऐसी ही वीडियो एक साथ सब्सक्राइब से मुलाकात होगी सब तक के लिए नमस्कार